मुंबई इंडियंस ने एकमात्र क्वालिफायर में लखनऊ सुपर जायंट्स को इक्यासी रनों से हरा दिया है और इसी के साथ लखनऊ का सफर IPL 2023 में समाप्त हो चुका है और मुंबई के पास एक और मौका है फाइनल में पहुंचने का, जहां पर Qualifier-2 खेलेगी Gujarat Titans के साथ मुंबई इंडियंस और वहां से तय होगी दूसरी फाइनलिस्ट टीम जो कि IPL 2023 के फाइनल में भिड़ेगी 28 मई को चेन्नई के साथ। हेलो नमस्कार, मेरा नाम है सुनीता और आप देख रहे हैं एनडीटीवी स्पोर्ट्स। IPL 2023 का एकमात्र क्वालिफायर खेला गया लखनऊ सुपर जायंट्स और मुंबई इंडियंस के बीच, जिसमें मुंबई इंडियंस ने शानदार जीत दर्ज की और मुंबई की जीत के हीरो रहे आकाश मधवाल, जिन्होंने चार ओवर का एक किफ़ायती स्पेल डाला जिसमें उन्होंने पांच रन देकर पांच विकेट चटकाए और मुंबई की इस जीत के हीरो बने। उनकी इस गेंदबाजी की हर कोई तारीफ कर रहा है, क्रिकेट एक्सपर्ट्स से लेकर फैंस सभी उनकी तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं। इस मुकाबले में अगर मुंबई की बात करें तो मुंबई शुरुआत से ही फ्रंट फुट पर नजर आई। शुरुआत में इस मुकाबले में मुंबई के कप्तान रोहित शर्मा ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, जिसके बाद 20 ओवर में टीम ने एक सौ बयासी रन स्कोरबोर्ड पर लगाए और इस टारगेट का पीछा करते हुए लखनऊ की टीम एक सौ एक रन ही बना पाई और ऑलआउट हो गई 16.3 ओवर में। इक्यासी रनों से ये मुकाबला लखनऊ की टीम हारी है, जिसके बाद से फैंस भी लखनऊ की टीम को काफ़ी ट्रोल कर रहे हैं, क्योंकि पिछले मैच में हमने जब देखा, जब जो आखिरी लीग मुकाबला था रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और Gujarat Titans के बीच खेला गया था, उसमें आरसीबी की हार के बाद लखनऊ सुपर जायंट्स ने आरसीबी को ट्रोल किया था और अब आरसीबी के फैंस जो हैं वो लखनऊ सुपर जायंट्स को भी ट्रोल करते हुए नजर आए हैं। वेल, ये तो थोड़ा क्रिकेट की फील से हट के फैंस के बीच जो तनातनी चलती है उसको लेकर बात है, लेकिन मुकाबले की अगर हम बात करें तो मुकाबले में लखनऊ सुपर जायंट्स इस मैच में वाकई बैकफुट पर नजर आई मुंबई के सामने, चाहे वो बैटिंग डिपार्टमेंट हो चाहे वो बॉलिंग डिपार्टमेंट हो। हालांकि बॉलिंग की अगर हम बात करें तो लखनऊ के स्टार पेसर नवीन उल हक ने चार विकेट ज़रूर चटकाए थे, मुंबई को मुश्किलों में डाल दिया था, लेकिन फिर भी बीस ओवर में एक सौ बयासी रन का स्कोर मुंबई ने स्कोरबोर्ड पर लगा दिया था। तो इस तरह से ये सारा इस मैच का लेखा जोखा रहा और अंत में जीत यहाँ पर मुंबई इंडियंस की हुई है, जहाँ पर अब मुंबई इंडियंस Qualifier-2 खेलेगी Gujarat Titans के खिलाफ छब्बीस मई को और उन दोनों ही टीम्स में से इन दोनों ही टीम्स में से जीतने वाली टीम अट्ठाईस मई को भिड़ेगी चेन्नई सुपर किंग्स के साथ फाइनल में। अहमदाबाद में ये फाइनल मुकाबला खेला जाएगा और Qualifier-2 मुकाबला भी अहमदाबाद में ही खेला जाएगा। तो वेल, आपका इन क्वालिफायर मुकाबलों को लेकर, Eliminator मुकाबलों को लेकर क्या कहना है? आपको क्या लगता है कि क्या लखनऊ की टीम कुछ और दमदार परफॉर्मेंस कर सकती थी, मुंबई इंडियंस को हरा सकती थी? अपनी राय, अपना टेक आप कमेंट सेक्शन में हमारे साथ साझा कर सकते हैं। ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप देखते रहें एनडीटीवी स्पोर्ट्स।